नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का welcome, अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के चैनल टीटी परिवार, शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करने वाले हैं इस क्लास, इस सेशन में आपका इन्वायरमेंट, पर्यावरण, ईवीएस का एनसीईआरटी के पैटर्न पर प्रैक्टिस सीरीज चल रही है और प्रैक्टिस सीरीज का यह पार्ट नंबर आपका सिक्स है। और पार्ट नंबर सिक्स में दोस्तों हम लाजवाब बेहतरीन 25 महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करने वाले हैं और इसमें ऐसा कंसेप्ट लेकर आए जो आपका एक नंबर पक्का कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन पर है। कहीं भी अगर ये आपके 15 से 20 मिनट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं तो 15 से 20 मिनट जब आपके पास टाइम हो तो वीडियो पूरा इन तक जरूर देखेगा। पहला प्रश्न दिया गया है, सबसे गर्म ग्रह का नाम बताइए। बुध, शुक्र, नेपच्यून, मंगल। आपका कमेंट, आपका फीडबैक, आपका ओपिनियन शर्मान है। सभी कमेंट करेंगे हर एक भाई बहन जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर, अध्यापक, अध्यापिका बनना। तो सबसे गर्म ग्रह की जब भी बात आती है तो सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा होता है? सभी जानते हैं बुध ग्रह की बात कर रहे हैं, लेकिन गर्म जो होगा वह शुक्र होगा। इसका रीजन और कारण बता देते हैं। हमारे सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह शुक्र है। इसका औसत सतह तापमान तिहत्तर पचास केल्विन है। शुक्र का वायुमंडल या कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के घने बादलों के कारण सौरमंडल का सबसे शक्तिशाली ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करता है। इसी कारण से इसे प्रेशर कुकर कंडीशन वाला ग्रह भी कहते हैं। वह आपका शुक्र ग्रह है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न, बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है। बुध सूर्य से ग्रह है, पहला ग्रह है, तीसरा है, पांचवा है या सातवां है? कमेंट बॉक्स बिल्कुल आपका कमेंट का, आपका आंसर का इंतजार कर रहा है कि बुध सूर्य से किस क्रम पर ग्रह है। तो सभी जानते हैं सूर्य से सबसे नज़दीक सबसे पहला ग्रह अगर पूछा जाए तो वह हमारा कौन सा होता है? बुध ही होता है। बुध सूर्य का सबसे निकटतम है और सौर मंडल या सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह भी है और यह अठासी दिनों में सूर्य की परिक्रमा पूर्ण कर लेता है, ठीक है। और सूर्य और पृथ्वी के बीच होने के कारण बुध एवं शुक्र को अंतर्ग्रह भी कहते हैं। और वायुमंडल के अभाव के कारण बुध पर जीवन संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ दिन अति गर्म व रातें बर्फीली होती हैं। और इसका तापांतर सभी ग्रहों में सबसे अधिक है, छप्पन सौ सेल्सियस की बात करेंगे। और बुध का एक दिन पृथ्वी के नब्बे दिन के बराबर होता है, तो आप लोग समझ सकते हैं कितना छोटा दिन होगा। हमारे में चौबीस घंटे का दिन होता है, चौबीस बटे नब्बे कर लीजिए, अब आपको पता चल जाएगा एक दिन में कितने मिनट या घंटे होंगे।
और परिणाम में यह पृथ्वी का अठारहवां भाग भी है, आप लोग देख सकते हैं, छोटा भी है। और बुध के सबसे पास गुजरने वाला कृत्रिम उपग्रह कौन सा है? मैसिर टेन, जिसके लिए गए चित्रों से पता चलता है कि बुध का कोई उपग्रह ही नहीं है। तीसरा प्रश्न है, स्क्रीन पर है। I hope आपने इस क्लास को जरूर अभी तक लाइक कर दिया होगा, सपोर्ट कर दिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथियों का। तीसरा प्रश्न है, आकार के अनुसार शुक्र का हमारे सौर मंडल में कौन सा क्रमांक है? पांचवा है, छठवां है, सातवां, आठवां है। किसके आधार पर? आकार के आधार पर। ये ध्यान देना, आकार के अनुसार शुक्र हमारे सौर मंडल में कौन सा क्रम है? देखिए, सूर्य के क्रम पर पूछा जाता है नज़दीकी में, और आकार के क्रम में भी पूछा जाता है। तो शुक्र ग्रह किसवें? छठवें नंबर पर आ जाएगा। हर एक ग्रह को हम आपको क्रम से बता रहे हैं, ध्यानपूर्वक देखिएगा। सौर मंडल ग्रहों का अवरोही क्रम सबसे बड़ा होता है बृहस्पति, उससे छोटा शनि, तीसरे नंबर पर अरुण, चौथे पर वरुण, पांचवें में पृथ्वी आता है, छठवें में शुक्र आता है, सातवें में मंगल आता है और सबसे छोटा बुध आता है आकार के आधार पर। और सबसे छोटा दूसरे नंबर में मंगल आता है बुध के बाद। गौरतलब है कि सौरमंडल के चार छोटे आंतरिक, ए, आंतरिक ग्रह हैं। अगर प्रश्न पूछा जाए कि सौरमंडल के चार छोटे आंतरिक ग्रह कौन-कौन से हैं, तो बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल, ये आंतरिक ग्रह कहलाते हैं, जिन्हें स्थलीय ग्रह भी कहा जाता है। तो स्थलीय ग्रह कौन-कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। ठीक है, क्योंकि ये जो ग्रह हैं मुख्यतः पत्थर एवं धातु से बने हुए हैं। फोर्थ नंबर प्रश्न है, कौन सा ग्रह सबसे गर्म है? पृथ्वी, शुक्र, बृहस्पति, नेपच्यून। सभी कमेंट करेंगे तो सभी आप लोग जानते हैं शुक्र ग्रह की बात करेंगे। ठीक है, आपने पढ़ भी चुका है। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड 90 से पंचानवे प्रतिशत तक उपस्थित होता है, जिसके लिए वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैस अत्यंत तीव्र रहता है और यही कारण कि यह सबसे गर्म ग्रह शुक्र को कहा जाता है। इनमें से किस ग्रह का कोई उपचार नहीं है? यूरेनस, शुक्र, बृहस्पति, नेपच्यून। देखिए उपचार नहीं, सॉरी उपग्रह की बात करेंगे। ठीक है, तो किस ग्रह का उपग्रह नहीं है? सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात करें, शुक्र ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। अभी हमने डिटेल के साथ पढ़ा भी था। शुक्र यानी वेनस, यह सूर्य का निकटतम दूसरा ग्रह है और यह सूर्य की परिक्रमा 225 दिनों में पूरी कर लेता है और यह ग्रहों के समान दिशा के विपरीत सूर्य के पूर्व से पश्चिम की दिशा में परिक्रमा करता है और बुध के समान इसका भी कोई उपग्रह नहीं है और यह ग्रह पृथ्वी के सर्वाधिक नज़दीक है और जो सूर्य और चंद्रमा के बाद सबसे चमकीला दिखाई देता है उसे सांझ का तारा कहते हैं। इसे एवं भोर का तारा भी कहते हैं, क्योंकि यह शाम को पश्चिम में तथा सुबह को पूरब में दिखाई देता है। और आकार एवं द्रव्यमान में पृथ्वी से जोड़ा ही थोड़ा ही कम है, इसलिए पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी किसको कहा जाता है? शुक्र ग्रह को कहा जाता है।
छठवां प्रश्न है, सूर्य, शुक्र सूर्य से ग्रह है, तो शुक्र जो है सूर्य से दूसरा ग्रह है, चौथा है, छठा है, आठवां है। देखिए कंफ्यूज करेंगे, हर एक प्रश्न आपको कंफ्यूज करेंगे, इसलिए हर एक टाइप से आपको प्रश्न बता रहे हैं क्योंकि आप लोग एग्जाम पर पेपर पे कंफ्यूज ना हो। तो शुक्र सूर्य से दूसरा ग्रह नंबर पर आता है अगर दूर की बात करें, क्योंकि बुध पहला हो जाता है, शुक्र दूसरे पर आता है। सातवां प्रश्न बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है कि पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी मानी गई है। सभी नीचे कमेंट करेंगे, अगर आपको नॉलेज है, पता है, इंफॉर्मेशन है, तो कमेंट बॉक्स में अपना जरूर फीडबैक कमेंट कीजिएगा। तो पृथ्वी की परिधि अगर पूछा जाए तो आपका जवाब होना चाहिए पहला ऑप्शन जो दिया गया है चालीस हजार, या टोटल अगर वैल्यूअल हम बताएं तो चालीस पॉइंट जीरो पचहत्तर, चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर एकदम राइट परिधि होगी, पृथ्वी की परिधि की बात कर रहे हैं। और आठवां प्रश्न दिया गया है कि पृथ्वी सूर्य से ग्रह है, पहला, तीसरा, पांचवां, सातवां। पृथ्वी की बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। तो सूर्य से नजदीक में पृथ्वी किस पर आता है सभी लोग जानते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, अर्थात तीसरे नंबर पर आ जाएगा। बुध, शुक्र, पृथ्वी तीसरे नंबर पर आता है। और चौथे में मंगल, पांचवें में बृहस्पति, फिर शनि, अरुण, वरुण, ये आते हैं सूर्य के क्रम पर दिया गया है। सूर्य से दूरी के क्रम पर तीसरे नंबर पर पृथ्वी आता है, पहला बुध है सभी लोग जानते हैं, शुक्र दूसरे नंबर पर आता है, पृथ्वी तीसरा, चौथा मंगल, पांचवा बृहस्पति, छठवां शनि, सातवां अरुण और आठवां वरुण आता है। और पृथ्वी एक मात्र ब्रह्मांड में ऐसा उपग्रह है जहां जीवन की उपस्थिति है, और यह सौर मंडल में सबसे घना और चार स्थलीय ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह है। स्थलीय ग्रह जो आपने पढ़ा होगा बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल आपने जो पढ़ा था, तो उसमें जो पृथ्वी ग्रह है उन चारों स्थलीय ग्रहों में से सबसे बड़ा ग्रह आपका पृथ्वी है, ये आपको ध्यान देना है। नौवां प्रश्न है, पृथ्वी को किस नाम से जाना जाता है? ऑरेंज ग्रह, हरा ग्रह, नीला ग्रह, पीला ग्रह। तो जब भी आप जाएंगे स्पेस शटल से देखेंगे तो पृथ्वी को किस नाम से जाना जाता है, तो नीला ग्रह जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर सभी लोगों को पता है कि चार बटे चार तिहाई में कितना है, जल भरा हुआ है, इसलिए नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है। और धरती एकमात्र ऐसा ग्रह जिस पर जीवन का अस्तित्व, इस कारण से हरा ग्रह भी इसे कहते हैं। परंतु प्रश्न का खगोलीय संदर्भ में होने के कारण अभीष्ट कारण अभीष्ट उत्तर आपका कौन सा हो जाएगा, नीला ग्रह हो जाएगा। और किसी अन्य ग्रह पर महासागर, सांस लेने के लिए पर्याप्त ऑक्सीजन तथा जीवन का कोई रूप नहीं है किसी और ग्रह में देखें, लेकिन संपूर्ण ज्ञात अंतरिक्ष में पृथ्वी की सतह पर दूसरा ग्रह आपका कोई नहीं है। दसवां प्रश्न है, पृथ्वी अपनी धुरी के चारों तरफ किस दिशा में घूमती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नॉर्मल प्रश्न है लेकिन इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज क्लियर कीजिए और तैयारी कीजिए, प्रैक्टिस सीरीज अटेंड कीजिए। पृथ्वी अपनी धुरी के चारों तरफ सभी लोग जानते हैं पश्चिम से पूर्व की ओर जाती है, पी से पी जाती है लेकिन पश्चिम से पूर्व की ओर जाती है। और पृथ्वी की इसी गति को घूर्णन अथवा आवर्तन गति भी कहते हैं।
और पृथ्वी अपनी गति पर जब एक चक्कर लगा लेता है तो एक दिन होता है, और इसी से इस गति को दैनिक गति भी कहते हैं। और पृथ्वी जिस दूरी, धुरी पर घूमती है वह काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी के केंद्र से होकर उत्तर और दक्षिणी ध्रुव में मिलती है। और पृथ्वी का यह अक्ष अपने कक्ष के तल से 660 अंश का कोण बनाता है और पृथ्वी का यह अंश सदैव एक की ओर झुका हुआ है। अब आप बोलेंगे 360 तो होता नहीं है, 660 कैसे बना लेता है? तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। जाइए डिटेल से आप लोग देखेंगे, इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। चलिए अब देख लेते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, सभी फीडबैक करेंगे। पृथ्वी की सबसे ऊपरी कठोर सतह एटमॉस्फेयर है, हाइड्रोस्फीयर है, बायोस्फीयर है या लिथोस्फीयर है? सभी कमेंट करेंगे। इंग्लिश में आपका, अंग्रेजी में नाम है, साइंस की साइंटिफिक में नाम दिया गया है। तो पृथ्वी के सबसे जो ऊपरी है वह कठोर सतह होती है उसको लिथोस्फीयर कहते हैं, ठीक है, या स्थल मंडल की बात करेंगे हिंदी में। अगर स्थल मंडल दिया हो तो आप सभी लोग कम, कमेंट कर दिए होते, लेकिन अगर लिथोस्फीयर भी आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, लिथोस्फीयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। स्थल मंडल जीवमंडलीय पारिस्थितिक तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण घटक है और इसलिए संघटक की रचना किसके द्वारा होती है? तत्व, खनिज, शैल और मिट्टी। और स्थल मंडल जो होता है समस्त ग्लोब के क्षेत्रफल का लगभग उनतीस प्रतिशत भाग होता है। और पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत कठोर सतह लिथोस्फीयर के महत्वपूर्ण तत्वों के सारणी निम्न है, आप लोग देख सकते हैं। समस्त पृथ्वी स्थल मंडल में लोहा कितना होता है, ऑक्सीजन कितना है, सिलिकॉन, मैग्नीशियम, निकिल, गंधक, ये सारे प्रतिशत आप लोग देख लीजिए क्योंकि यह प्रतिशत पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, सूर्य ग्रहण, ग्रहण कब होता है? सभी कमेंट करेंगे। जब सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के बीच आता है, जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आती है, और जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है। तो सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आ जाता है तभी सूर्य ग्रहण होता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और पृथ्वी से देखने पर पूर्ण सूर्य अथवा आंशिक रूप से चंद्रमा आच्छादित होता है, सभी लोग जानते हैं अच्छे तरीके से। और पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है और चांद पृथ्वी की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान दीजिएगा। पृथ्वी किसकी? सूर्य की परिक्रमा करती है और चांद किसकी परिक्रमा करता है? पृथ्वी की परिक्रमा करता है। और यह घटना सर्वदा अमावस्या की होती है, ये आपको ध्यान देना है। अगला प्रश्न है, पानी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन पानी गिर रहा है, ठीक है, आप लोगों को आवाज़ भी आ रही होगी, हो सकता है आपके यहाँ भी, भी पानी गिर रहा हो, तो एंजॉय कीजिए और पढ़ाई को कंटिन्यू कीजिए। सूर्य और पृथ्वी की मध्यमान दूरी सन्निकट है, कितना है? तो सूर्य और पृथ्वी के मध्यमान दूरी या सन्निकट, सभी लोग इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट आंसर है, इंपॉर्टेंट आपको कमेंट भी करना है क्योंकि सिलेक्शन वाला प्रश्न है, गहराई डीपली प्रश्न पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इसलिए आपका यह प्रश्न बन जाता है। तो सूर्य और पृथ्वी की मध्यमान दूरी सन्निकट कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी देखिए, चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर की बात करेंगे।
या आप चौदह दशमलव सात जीरो करोड़, वैसे आपका मैंने क्या बताया, चौदह दशमलव नौ छः बताया। देखिए सूर्य से पृथ्वी की न्यूनतम दूरी अगर कम से कम अगर पूछा जाए तो चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर हो जाएगी और सूर्य से अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर हो जाएगी। और पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी अड़तीस कितना दिया गया है, ध्यान दीजिएगा, तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की पर्पटी का आधा भाग किस खनिज से बना हुआ है? किस खनिज से बना हुआ है? कार्टज, माइका, एम्फीबोल या फेल्डस्पर की बात कर रहे हैं। सभी कमेंट करेंगे। तो पृथ्वी की पर्पटी का आधा भाग किस खनिज से बना हुआ है? तो फेल्डस्पर से बना हुआ है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। किससे बना हुआ? फेल्डस्पर। और इसका रंग जो होता है हल्का क्रीम या गुलाबी कलर का होता है और चीनी मिट्टी के बर्तन का कांच बनाने में इसका उपयोग भी होता है। जबकि पृथ्वी के भूपृष्ठ का सात प्रतिशत भाग एम्फीबोल से तथा पृथ्वी के पर्पटी का चार प्रतिशत भाग माइका से निर्मित होता है। ये बहुत ही डिटेल से हम जा रहे हैं, इतना डिटेल से तो पूछा नहीं जाएगा। अब बात करें हैं अगले प्रश्न की बात कर रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक बौना ग्रह नहीं है? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है। मंगल, मेक्वेक, प्लूटो, एरिस। अब इसमें बताइए बौना ग्रह कौन सा नहीं होगा? तो सभी जानते हैं हम मंगल ग्रह की बात कर रहे हैं, मंगल ग्रह बौना नहीं होगा। बाकी मेक्वेक, प्लूटो और एरिस ये तीनों कौन कहलाएंगे? बौने ग्रह कहलाएंगे। लेकिन मंगल ग्रह आपका बौने में नहीं आता है, ठीक है, क्योंकि मंगल परंपरागत ग्रह है और प्लूटो, चिरान, रेस ये सारे बौने ग्रह हैं। और मंगल के अलावा बुध, शुक्र, पृथ्वी, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण ये सारे परंपरागत ग्रह हैं। और वामन या बौमन ग्रह अपनी कक्षा फाइव ए बी में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इनके पास अपने गुरुत्वाकर्षण को बनाए रखने के लिए इतना द्रव्यमान होता है कि हाइड्रोस्टैटिक या आपके इक्विलिब्रियम लगभग गोल आकार प्राप्त कर लेते हैं। ज़्यादा डिटेल से नहीं जाएंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौर मंडल में पांचवा स्थान है, छठवां है, सातवां है, आठवां है। आकार की दृष्टि से मंगल की बात करेंगे तो आकार की दृष्टि से मंगल का अगर सौर परिवार में सौर मंडल में स्थान पूछा जाता है तो आपका जवाब होना चाहिए सातवें नंबर पर। बुध के बाद फिर आता है मंगल। बुध आठवें नंबर पर है आकार के आधार पर, और फिर मंगल आता है दूसरे नंबर पर, यानी कि सातवें नंबर पर। आप देखिए सबसे बड़ा बृहस्पति है पहले नंबर के आकार की दृष्टि से, दूसरा शनि, तीसरा वरुण, अरुण है, चौथा वरुण है, पांचवा पृथ्वी, छठवां शुक्र, सातवां मंगल और आठवां बुध आ जाएगा। आकार के संदर्भ में मंगल हमारे सौर मंडल का सातवें स्थान पर आ जाएगा। इनमें से सबसे छोटा ग्रह आपको बताना है, मंगल, पृथ्वी, यूरेनस, नेपच्यून। तो हम ये बात कर चुके हैं पहले ही, मंगल जो है बुध अगर दिया होता तो बुध हो जाता, लेकिन मंगल यहाँ पे आकार की दृष्टि से सबसे छोटा ग्रह पूछा जा रहा है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध हो जाएंगे। एक ये किसके आकार में? अवरोही क्रम पर दिए आकार के दृष्टि से।
और ग्रहों के क्रम पर पूछा जाए तो बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध, ये आपको ध्यान देना, दोनों ग्रहों का और वही क्रम दिया गया है। और इसमें आपका मंगल सबसे छोटा ग्रह हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। कौन सा ग्रह लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? बुध, प्लेटो, मंगल, शुक्र। सभी नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अपना कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एनर्जी को डाउन नहीं करना है, एनर्जी बरकरार है तो सिलेक्शन का रास्ता बरकरार है, क्योंकि यहाँ पर selection 101% sure and pure की बात कर रहे हैं, क्योंकि हर एक क्वेश्चन, हर एक सेशन आपके एग्जाम पैटर्न पर है, न्यू पैटर्न पर दिया गया है और सारे प्रश्न आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो लाल ग्रह के जब भी नाम आता है तो मंगल की बात करते हैं। मंगल सौर मंडल में चौथा ग्रह है और पृथ्वी से यह लाल रंग का दिखाई देता है। कहाँ से? पृथ्वी से दिखाई देता है, अतः इसे लाल ग्रह कहते हैं। और पृथ्वी की सतह मंगल भी इसलिए धरातल वाला ग्रह है और सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट ओलंपस मंगल पर ही स्थित है, आपको ध्यान देना है। निम्नलिखित में से कौन सा एक आंतरिक ग्रह नहीं है? देखिए आंतरिक ग्रह मैंने चार नाम बताए थे आपको, ध्यान दीजिएगा कौन कौन से नाम बताए थे, बुध, शनि, शुक्र, पृथ्वी। तो यहाँ पर सभी लोग जानते हैं, शनि मैंने आपको नाम नहीं बताया था, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल बताया था, लेकिन शनि आपका यहाँ पे ये आंतरिक ग्रह नहीं होगा। तो according to questions right option number Shani हो जाएगा। ठीक है, चार नाम आपको ध्यान होंगे ऑलरेडी आपको, क्योंकि हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हर एक सेशन, हर एक, इसीलिए हर एक क्वेश्चन का आंसर जो होता है डिफिनेशन लेकर आते हैं। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल ये चार आंतरिक ग्रह कहलाते हैं। बीसवां प्रश्न, इसके बाद पांच प्रश्न और करेंगे, टोटल पच्चीस प्रश्न करेंगे इस प्रैक्टिस सीरीज नंबर छठवें की। किस ग्रह के अधिकतम उपग्रह हैं? बृहस्पति, पृथ्वी, वरुण, शनि। देखिए पहले बृहस्पति के थे, लेकिन नई खोज के अनुसार हम बता रहे हैं अब सबसे अधिक उपग्रह शनि के हो गए हैं। पहले बृहस्पति के थे बासठ के आसपास, सड़सठ थे, लेकिन अब शनि के हो गए हैं। ठीक है, शनि के लगभग कितने ग्रह हैं तो आप लोग देख सकते हैं बयासी ग्रह हो गई है। अब बृहस्पति में अब उन्यासी हैं, इसलिए शनि के अब से सबसे ज़्यादा ग्रह हो गए हैं। इनमें से सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? यूरेनस, शुक्र, वरुण और बृहस्पति। तो सभी लोग जानते हैं, समझते हैं। ग्रहों से एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, इसलिए यह सेशन इंपॉर्टेंट है। यह प्रैक्टिस सीरीज का छठवां जो सेट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ठंडा ग्रह कौन सा हो जाएगा? वरुण की बात करेंगे, वरुण या नेपच्यून की बात कर रहे हैं। सौरमंडल में सूर्य का आठवां ग्रह है और व्यास के आधार पर सौरमंडल में चौथा एवं द्रव्यमान के आधार पर तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। और इसकी खोज 1846 ईस्वी में किसने की थी? जहान गाले ने की थी। और हरे रंग का यह ग्रह पृथ्वी के द्रव्यमान से 17 गुना तथा सूर्य से पृथ्वी की दूरी का लगभग 30 गुना दूरी पर है।
बाईसवां प्रश्न दिया गया है, आकार के संदर्भ में शनि का हमारे सौर मंडल में कौन सा स्थान है? आकार के दृष्टि से शनि की बात करते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो बृहस्पति के बाद सभी लोग जानते हैं शनि आता है, इसलिए दूसरे नंबर पर शनि आ जाएगा। आकार के दृष्टि की बात कर रहे हैं। और शनि का सबसे बड़ा जो है आपका उपग्रह टाइटन है, सभी लोग जानते हैं। सौर मंडल का सबसे दूसरा बड़ा उपग्रह, ये ध्यान दीजिएगा, दूसरे की बात कर रहे हैं। तो पहला कौन है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। किस ग्रह को एक बौना ग्रह कहकर भी संबोधित किया जाता है? प्लूटो, बुध, बृहस्पति, शनि। सभी कमेंट करेंगे। तो हम किसकी बात करें? जब भी बौने ग्रह की नाम आता है तो प्लूटो की बात कर रहे हैं, ठीक है। बानी तो ए, बाकी आपके यम या प्लूटो की बात कर रहे हैं। इसकी खोज 1930 ईस्वी में हुई थी और किसने की थी? क्लाइड टोम्बो ने की थी। प्लूटो का सौरमंडल का नौवां एवं सबसे छोटा ग्रह माना जाता था, लेकिन 24 अगस्त 2006 से प्लूटो का ग्रह का दर्जा छीन लिया गया है। प्लूटो अपनी कक्षा वरुण या नेपच्यून की कक्षा से ओवरलैप करती है, इसलिए प्लूटो, सीरीज, सेरान और इरीस को बौने ग्रह का दर्जा प्राप्त हो गया है। चौबीसवां प्रश्न है, यूरेनस सूर्य से पहला ग्रह है, तीसरा है, पांचवा है या सतवां है? देखिए यूरेनस आ गया, नाम अंग्रेजी में, तो हिंदी अंग्रेजी दोनों से आपको नाम को पता होना चाहिए। तो यूरेनस की बात करें, यूरेनस सूर्य से कौन सा है? तो यह सातवें नंबर से आ जाएगा यूरेनस, या कि अरुण की बात करेंगे, अरुण और आठवें में आता है वरुण। और ये भी है कि हमारे सौर मंडल के देव दानव कहे जाने वाले चार ग्रहों के अरुण एक हैं, देव दानव जो ग्रह कहलाते हैं। और अन्य तीन ग्रह कौन है? बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण। यानी बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण को देव दानव ग्रह कहे जाते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। पच्चीसवां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा महासागर के बीच से होकर गुजरती है। आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर या हम प्रशांत महासागर की बात कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है यह प्रशांत महासागर के बीच से होकर गुजरती है, ठीक है। और 1800 देशांतर पर उत्तर से दक्षिण की ओर गई एक काल्पनिक रेखा है। इस रेखा पर तिथि का परिवर्तन होता है और इस रेखा का निर्धारण अठारह सौ चौरासी ईस्वी में वाशिंगटन में संपन्न एक सम्मेलन में किया गया था। और जब कोई जलयान पश्चिम दिशा में यात्रा करता है तो उसकी तिथि में एक दिन जोड़ दिया जाता है और यदि वह पूर्व की ओर यात्रा करता है तो एक दिन घटा दिया जाता है। एक देश के विभिन्न भागों या द्वीपों का समय एक समान रखने के लिए इस रेखा को आर्कटिक महासागर में 750 उत्तरी अक्षांश पर और महाद्वीप से बचने के लिए इस रेखा को पूर्व की ओर मोड़कर बोरिंग जल से निकाला गया है, बोरिंग जल संधि से निकाला गया है, सॉरी बेरिंग जल संधि जो है।
और बेरिंग सागर में यह पश्चिम की ओर मोड़ी गई। तो ज़्यादा हम डीप से नहीं जाएंगे, आज की क्लास यहीं पर फिनिश करते हैं। प्रैक्टिस सीरीज का सेट नंबर सिक्स था। बिल्कुल प्रैक्टिस सीरीज हर एक आपके पार्ट वाइज चल रही है, सेशन के अकॉर्डिंग चल रही है, क्योंकि हर प्रैक्टिस सेट इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिस सीरीज का छठवां सेट अगर आपको, आपने इस पर कितना स्कोर किया, पंद्रह प्लस किया, ट्वेंटी प्लस किया या पच्चीस में से पच्चीस किया, आपको कमेंट करके जरूर बताना है। तो जल्दी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट सेशन पर, और एक तारीख से हर एक सब्जेक्ट की तैयारी करेंगे, हर एक सब्जेक्ट का प्रैक्टिस से सेशन लाएंगे, क्योंकि तैयारी लाजवाब रहेगी। और आउट ऑफ वन फिफ्टी में से वन ट्वेंटी फाइव प्लस का स्कोर करना है तो ये तीन से चार महीने मेहनत करना ही होगा। जल्दी मिलते हैं, धन्यवाद सभी का।